इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज के वीडियो में आपसे बात करने वाला हूँ Share market के बारे में, यह क्या होता है, कैसे काम करता है। इसके बाद मैं आपको चार ऐसी बातें बताऊंगा जिनका ध्यान में रखकर ही आपको किसी कंपनी के शेयर्स खरीदने चाहिए। अब चलिए जान लेते हैं कि आखिर Share market होता क्या है। दोस्तों, हर एक कंपनी को आगे बढ़ने के लिए पैसों की ज़रूरत होती है और पैसों की ज़रूरत पूरा तीन तरीके से किया जा सकता है। एक, या तो आपकी कंपनी है तो आप अपना पैसा खुद लगाए। दूसरा, आप किसी बड़े इन्वेस्टर से बोलिए कि वह आपकी कंपनी में पैसा लगाए। और तीसरा होता है पब्लिक फंडिंग, और पब्लिक फंडिंग के लिए कंपनी आम लोगों से पैसा लेती है, जिससे हम लोग आईपीओ कहते हैं, यानी इनिशियल पब्लिक ऑफर। आम लोग कंपनी के शेयर इसी के ज़रिए खरीदते हैं और कंपनी के छोटे से हिस्सेदार बन जाते हैं। जब कंपनी को फ़ायदा होता है तब लोगों को भी फ़ायदा होता है और नुकसान होने पर लोगों को भी नुकसान होता है। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए कि किसी कंपनी की कीमत दस करोड़ है और उस कंपनी के मार्केट में एक लाख शेयर्स है, तो एक शेयर का प्राइस सौ रुपया हो जाता है। मान लीजिए आपने उस कंपनी के दस शेयर खरीदे तो आप उस कंपनी के एक हज़ार रुपये के मालिक बन गए। अगर आगे चलकर कंपनी का ग्रोथ होता है, जो कंपनी दस करोड़ की थी, मान लीजिए वो बीस करोड़ की हो गई, तो आपका जो दस शेयर्स एक हज़ार में आपने खरीदी थी उसका प्राइस दो हज़ार रुपया हो जाएगा। अगर कंपनी को नुकसान होता है और कंपनी दस करोड़ की थी, अब वो पाँच करोड़ की हो चुकी है, तो आपके द्वारा ख़रीदा गया दस शेयर का प्राइस घटकर पाँच सौ रुपया हो जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं कि हमें कंपनी के शेयर्स किन बातों को ध्यान में रखकर खरीदना चाहिए। तो इसमें से सबसे पहली बात यह है कि हमें उसी कंपनी के शेयर्स खरीदना चाहिए जो कंपनी कम से कम ग्यारह साल पुरानी हो। हमें कंपनी के ग्यारह साल का डेटा का एनालिसिस करना चाहिए कि जब मार्केट नीचे गया था तब यह कंपनी कैसे खड़ी रही और इस कंपनी का शेयर्स का प्राइस कितना नीचे गया था। दूसरी बात यह है कि कंपनी पर कोई कर्ज नहीं होना चाहिए। जो कंपनी खुद कर्जे में होगी वो आपको कैसे मुनाफा पहुंचाएगी। और तीसरी बात यह आपको ध्यान में रखना है कि जो कंपनी के मालिक हैं उनका कंपनी में कम से कम फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा का शेयर्स होल्डर्स होना चाहिए। अगर कंपनी के मालिक के पास फिफ्टी परसेंट कंपनी का शेयर्स होता है तो वे कंपनी को आगे ले जाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। और आखिरी बात यह ध्यान में रखना है कि कंपनी प्रत्येक साल पच्चीस परसेंट का ग्रोथ कर रही है या नहीं, यानी जो कंपनी दो हज़ार बीस में सौ करोड़ की थी वह दो हज़ार इक्कीस में एक सौ पच्चीस करोड़ की होगी और दो हज़ार बाईस में एक सौ पचास करोड़ की। तो मैं आशा करता हूं कि आप समझ चुके होंगे कि Share market होता क्या है, कैसे काम करता है और हमें किन बातों को ध्यान में रखकर किसी कंपनी के शेयर्स खरीदने चाहिए। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लीजिए ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप तक पहुंच सके।